जिन्होंने उनकी जो नेम प्लेट से उनको तोड़ा, रोंदा और बहुत कुछ किया। तो ये जो आज सुप्रीम कोर्ट के हमदर्द बने हुए हैं, वो इसलिए हमदर्द बने हुए हैं कि इनके पास कोई रास्ता नहीं है, इनके पास कोई मामला नहीं है, इनके पास कोई इशू नहीं है। खैर एनीवेज, मैं इस बात का और हमारी पार्टी इस बात का बुरा नहीं मनाती। देखिए, बात यह है कि हमारी सिमत बिल्कुल ठीक है आज हम पे इल्ज़ामात लगते हैं करप्शन के, आज इल्ज़ामात लगते हैं गवर्नर्स के।
जी।
चलो मैं ये मान लेती हूँ कि Pakistan में करप्शन आज से नहीं है, पिछले साठ साल से है। इसको कैसे ख़त्म किया जाए, कैसे कम किया जाए। मोहतरमा, एक बात आप याद रखें कि थोड़ा सा माजी में चले जाएं, हम भूल जाते हैं, जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब के ऊपर इसी हुकूमत ने जो आज अपने मईशत के प्लान्स बता रही है, इन्होंने भरपूर इल्ज़ामात लगाए और वो जो असली शेर, बब्बर शेर है, ग्यारह साल तक रहा जेल में, जजेस इनके अपने थे, तमाम मामलात, मगर कोई चीज़ साबित नहीं कर सके। आज ये जो जुडिशरी के बड़े हमदर्द और भाईचारा इनको नज़र आ रहा है, ये सिर्फ एक इंस्टीट्यूशन को इन्वॉल्व करने की और पोलिटिसाइज करने की बातें हैं। और मैं ये बताती चलूँ कि Pakistan की मौजूदा कोलिशन की GOVERNMENT ने जो स्टेप्स उठाए हैं इसकी तरक्की में, इन हालात में रहते हुए, जब मैं ये बात कहती हूँ इन हालात में रहते हुए, तो प्लीज़ याद रखें कि हम एक दहशतगर्दी की जंग से गुजर रहे हैं। आज आप प्राइम मिनिस्टर पे, प्राइम मिनिस्टर के फैमिली पे इल्ज़ामात लगाते हैं तो खुदारा साबित करें।
महरीन साहिबा, मैं माज़रत के साथ एक सेकंड में आपको रोकूंगी जरा, मैं आपसे एक मैं एक एक इशू जरा क्लियर कर दें।
हमने हज़ार हा दफ़ा किया कि आप इस चीज़ को इल्ज़ाम के तहत मत लेके जाएं।
महरीन साहिबा, एक इशू को अगर आप थोड़ा सा क्लियर सुन ले मेरी बात, मेरा एक सवाल सुन ले प्लीज,
हमने रेगुलराइज किया बहुत से, हमने बहुत से जो मुलाजमीन हैं उनको रेगुलराइज किया।
मुझे मेरा एक क्वेश्चन सुन ले महरीन, कौन सा इल्जाम लगाया है वजीर आजम पे?
हमने तीन डैम्स का आज कमीशन हो चुका है। हमने एनएफसी अवार्ड, एक मिनट, अब आपने मुशाहिदुल्लाह साहब को हमने अभी देखिए, मैंने एक अभी आपने बात जब आप लोग आपने इंट्रो में आप शायद आप भूल गई हैं कि आपने मुलव्विस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो मुलव्विस किस चीज़ में होता है?
वजीर आजम पे कौन सा इल्जाम लगाया है? नहीं, क्या ये केसेस सुप्रीम महरीन साहिबा, जिन केसेस की मैंने रेफरेंस दिया है, ये सारे के सारे केसेस सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, इनकी हेयरिंग हो रही है एवरी डे।
देखिए, फिर तो आपको बात नहीं करनी चाहिए मोहतरमा, फिर तो आपको इस पे बात ही नहीं करनी चाहिए। जो चीजें सब जुडिस हैं उस पर तो बात ही नहीं होनी चाहिए। रोज आप सुबह नौ बजे से लेकर रात बारह बजे तक टिकर चलाते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की ये ऑब्जर्वेशन आ गई, सुप्रीम कोर्ट की ये खुदारा ऑब्जर्वेशन में और जजमेंट में बड़ा फर्क होता है।
ठीक,
और अगर आप सिर्फ ऑब्जर्वेशन चलाते रहेंगे तो वो मामलात डिस्टॉर्ट करते हैं। दुनिया देख रही है, कौम देख रही है, मगर वो डिस्टॉर्ट होते हैं, वो सही सच समझ नहीं सकते। आज मैं आपको बताती चलूँ कि पहली दफ़ा अठारहवीं तरमीम जनाब यूसुफ रजा गिलानी साहब और आसिफ अली जरदारी साहब ने की, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दे दी। क्या अख्तियारात रख के बैठे हुए हैं? आज जो तड़प है इनको, आज जो मुस्लिम लीग एन को तड़प है, वो तड़प ये है कि अवाम कश्मीर के इनको बड़े खसूसी तौर पे रद्द कर चुके हैं।
हम्म, ठीक,
जो बौखलाहट है उसकी वजह से ये गाने भी गा रहे हैं, ये शेर भी पढ़ रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है। देखिए, मैं हर सियासतदान की इज्जत इसलिए करती हूँ कि सियासतदान बड़ी मुश्किल से तगो दो से बन के आता है, मगर आप एक प्रोग्राम सिर्फ इस पे रख लें कि हमारी हुकूमत ने कितने लोगों को रेगुलराइज किया, कितने लोगों को नौकरियां दी, और देखिए 12% तमाम कंपनीज में जो उसके मुलाजमीन थे उसको शेयर दे दिया गया।
ठीक,
और आप क्या चाहते हैं? बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम एक ऐसा शाफ साफ शफाफ प्रोग्राम है जो दो रुपए की रोटी को मैं समझती हूँ वो भी एक कैमाफ्लाज है। मैं मैं किसी को बुरा नहीं कहना चाहती, मगर खुदारा खुदारा खुदारा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, आप बताएं कि ये मईशत का प्लान इनके पास है, मईशत का प्लान इनके पास है और इनकी दो रुपए की रोटी का प्लान फ्लॉप हो गया, मईशत का प्लान इनके पास है और इनका ये प्लान फ्लॉप हो गया।
हमने हमेशा उस प्रोग्राम की तारीफ की है महरीन साहिबा, हमने हमें एक सेकंड जरा रुक जाए महरीन साहब, नहीं नहीं सॉरी, दूसरे गेस्ट भी, हमने इनकम बेनजीर इनकम सपोर्ट महरीन साहब ठीक पूछ लेते हैं, अभी पूछ पूछ लेते हैं ना कि अगर ओके ये भी ठीक है, वैलिड पॉइंट है, पूछ लेते हैं। और दूसरा मैं एक बात क्लियर कर दूं कि हमने मोहतरमा बेनजीर इनकम सपोर्ट की हमेशा तारीफ की, हमने कभी ये नहीं उसकी उसकी बरक्स बात की, and we think it's a good plan जिसके अंदर मजीद इजाफे की गुंजाइश है।
तो फिर आप क्या चाहते हैं?
नहीं, लेकिन खाली बेनजीर इनकम सपोर्ट आपने दे दी, ठीक है, बड़ी मेहरबानी, पता नहीं हम क्या चाहते हैं।
फिर मैं मैं कहती हूँ फिर आप क्या चाहते हैं कि Pakistan क्या करे इन हालात में रहते हुए?
उमर चीमा साहब ये सारी बातें ठीक है,
क्या मैं नहीं चाहती कि बिजली हो? क्या मैं नहीं चाहती कि गैस हो? क्या मैं नहीं चाहती? मैं का मतलब Pakistan पीपल्स पार्टी की मौजूदा हुकूमत। देखिए, ये ग्रैंड अलायंस की ऑपोजिशन की बात इन्होंने की।
उमर चीमा साहब आप इन सब बातों से एग्री करते हैं, इन्होंने कहा कि जो कुछ हमने दिया है वो कोई भी नहीं दे सकता।
मैं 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 देखिए, ग्रैंड अलायंस की ये बात करते हैं, कौन सी ग्रैंड अलायंस? कोई इनको इनके साथ जाने के लिए तैयार नहीं है।
JASMEEN
मैं बताऊं, ग्रैंड अलायंस अगर करना है तो यूनिटी का करो, क्योंकि कौम भी देख रही है।
so, महरीन साहिबा जरा एक सेकंड रुक जाएं, हम सारी बातें डिस्कस कर लेंगे, बारी बारी डिस्कस कर लेंगे, ग्रैंड अलायंस भी, मईशत का प्लान भी, बट बाकी गेस्ट को एटलीस्ट मौका तो देना।
आप ऐसे।
उमर चीमा साहब, दोनों पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो सिर्फ स्लोगन्स में लगी हुई हैं, बहरहाल अगर किसी के पास कोई प्लान है तो don't you think it's time to implement it?
शुक्रिया JASMEEN. एक तो मैं सबसे पहले अपनी जानिब से, अपनी जमात की जानिब से जो आज आपकी जो गाड़ी वहाँ पे कराची में जो नज़र आतिश की गई उसकी पुरज़ोर मजम्मत हम करते हैं।
जी बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया।
और और दूसरी मैं आपसे गुजारिश करूँ कि ये दोनों जमातें जो हैं ये पहली दफ़ा हुकूमत में नहीं आई, इनको माजी के अंदर भी दो दो तीन तीन दफ़ा मौका मिला है और ये ठीक कह रहे हैं, जो कुछ इन्होंने माजी में किया आज भी ये वही कर रहे हैं। माजी में भी नूरा कुश्ती हो रही थी, चोर चोर बाजारी चल रही थी, एक दूसरे की चोरी को प्रोटेक्ट कर रहे थे, आज भी यही हो रहा है। सिर्फ फ़र्क इतना है कि पहली दफ़ा दोनों जमातें जो हैं ये हुकूमत में आई। जब पहले तीन साल आप आपको भी याद है, हमने तो खैर हमें तो कोई शक शुबा नहीं था, 2008 के इलेक्शन के बाद हमने पहले ही कह दिया था कि जिस तरह के इनके आपस में मामला चल रहे थे कि ये सिर्फ और सिर्फ एक दूसरे की चोरी को प्रोटेक्ट करने के लिए, एक दूसरे की करप्शन को प्रोटेक्ट करने के लिए आपस में मिले हैं मुफादात। अब ये जो बात कर रहे हैं कि जी हमारे पास बड़े एजेंडा है, बड़ा हमने हमारे हमारे पास जो है मसाइल का हल है, तो आपके सामने जब पहले भी इनको दो तिहाई अक्सरियत मिली तो उस वक्त जो इक़्तिसादी हालात थे मुल्क के वो भी आपके सामने, जमहूरियत के नाम पे जो निज़ाम का जो धज्जियाँ उड़ाई गई कि एक शख्स अपने आप को अमीर मोमिनीन जिस तरह बना रहा था, चौदहवीं पंद्रहवीं तरमीम जिस तरीके से पास की गई, वो सारे हालात ऑन रिकॉर्ड हैं।
ठीक, हम्म
और अगर आज भी आप देखें ये गुज़श्ता तीन साल जो इन्होंने मिल के इकट्ठे जो पंजाब के अंदर हुकूमत की है, उस वक्त आप बताएं मुल्क का जो साठ फीसद आबादी वाला सूबा है उसमें कौन सी दूध की नहरें बह रही थी? उस वक्त इनको कोई करप्शन नजर नहीं आ रही थी। 2008 के इलेक्शन में तो मियाँ साहब को आसिफ अली जरदारी की शक्ल में कौम का मसीहा नजर आ रहा था, और जब ये वही शख्स जिसको इन्होंने दो दफ़ा करप्शन के इल्ज़ाम में जेल में डाला, जब वो शख्स जब सदारती इलेक्शन लड़ रहा था तो तहरीक इंसाफ वाहिद जमात थी जिसने ऑन रिकॉर्ड प्रोटेस्ट किया कि एन आर ओ ज़्यादा सदर जब सदर बन रहा है, कोई सियासी जमात पी एम एल एन का कैंडिडेट वहाँ पे कंटेस्ट कर रहा था, इन्होंने कोई ऑब्जेक्शन रेज नहीं किया। और आज जब अवाम डंडे लेके सड़कों पे निकल आए तो ये बौखलाहट तो इन इन लोगों की क़यादत को है, क्योंकि इनके पास कोई एजेंडा नहीं है। इन्होंने बात की बिजली की आपके सामने कि वफाकी हुकूमत के पहले दिन से वजीर साहब जो कह रहे हैं जी तीन महीने, दो महीने, चार महीने, वो दूसरी तरफ अब हम जो सूबाई हुकूमत जो कहती है कि जी हमारा कोई काम नहीं है वफाकी हुकूमत का, आप भी जानती हैं पंजाब के अंदर दुनिया का बेहतरीन नहरी निज़ाम है। आप बताएं, इनसे पूछें कि इनके खादमे आला ने कितने हाइड्रो पावर के प्रोजेक्ट स्टार्ट किए हैं पंजाब के अंदर।
ठीक,
सिर्फ एक दूसरे के ऊपर इन्होंने माजी में भी सिर्फ इल्ज़ामात लगाए हैं और अवाम को धोखा देने की कोशिश की है।
तनकीद करना ठीक है,
इनके पास कोई एजेंडा नहीं है आपके सामने।
लेकिन उमर चीमा साहब आप भी तो आप भी तो हुकूमत, एक सेकंड रुक जाए।
JASMEEN, जिन्होंने रोटी कपड़े मकान का वादा किया, उन्होंने अवाम से सबसे पहले रोटी कपड़ा मकान छीना है।
ठीक जी,
और जिन्होंने इंसाफ की और आज़ाद अदलिया की बात की थी, उन्होंने लॉन्ग मार्च के अंदर कॉम्प्रोमाइज़ किया, उन्होंने अठारहवीं तरमीम में जो पार्लियामेंट की कमेटी बनाई उसमें अदलिया पे कॉम्प्रोमाइज़ किया।
आप भी तो सर, आप भी तो आप भी उमर चीमा साहब,
और आपको पता है कि जो विकी लीक्स के अंदर जो जो शहबाज शरीफ के बारे में आया कि जिस तरह से उन्होंने जाके पाँव पड़ गए ब्रायन हंट के कि जी हमारी हुकूमत बचा दें, चीफ जस्टिस बचता ही बचता, तो ये वो असलियत है, क्योंकि आज मीडिया आज़ाद है और कौम इनकी असलियत जान चुकी है कि इनके पास ना कोई अवाम के मसाइल का कोई हल है, ये सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे सिर्फ एक लूट मार के एजेंडे पे आए हैं।
इनके पास भी नहीं है सर, इनके पास भी नहीं है, पीपल्स पार्टी के पास भी नहीं है, तो फिर किसके पास है?
वरना आप बताएं कि
खुदारा किसी के पास तो होगा ना। फिर पीपल्स पार्टी को क्यों अंडर प्रेशर कर रहे हैं आप? उनकी हुकूमत को चलने दें, अपना टाइम पूरा करने दें। एक पॉलिटिकल प्रोसेस है, डेमोक्रेटिक प्रोसेस है। और दूसरी बात, मैं मुशाहिदुल्लाह साहब प्लीज करेक्ट मी, मुझे वही कह रही है कि ये जो आपने इल्जामात सारे लगाए हैं, मैंने कौन से इल्जामात लगाए हैं? ये सारे केसेस क्या पेंडिंग नहीं, और अगर पेंडिंग है तो मैं कह रही है बात नहीं करनी चाहिए, I agree, चले ठीक है, सो मोटो है, नहीं करनी चाहिए, बट अगर जुडिशरी के साथ उनका कोई मसला है तो आप उनको छोड़ दें, वो हुकूमत में वो डील करेंगे।
देखें JASMEEN, बात यह है कि वो हमारी बहन है महरीन, इन्होंने जो असल सवाल था किसी एक का भी जवाब नहीं दिया। वही जो पुरानी कहानी है कि सुप्रीम कोर्ट पे हमला कर दिया, फलाना हो गया, ये हो गया, वो हो गया।
मैंने सारे सवालों का जवाब बिल्कुल सही दे दिया है, इसलिए परेशान है।
अच्छा, अब आप मुझे ज़रा मौका देंगी थोड़ी सी बात करने का, तो मेहरबानी होगी आपकी।
जी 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 जी
आपने दे दिया, अवाम सुन रहे हैं, हमारी भी बात अवाम सुन रहे हैं। इंशाअल्लाह फ़ैसला वो लोग कर लेंगे, आप मुझसे फ़ैसला तो ना लेना या आप ख़ुद भी ना करें।
इंशाअल्लाह। कश्मीर कश्मीर में तो कर दिया उन्होंने फैसला जी, कश्मीर में तो फैसला कर दिया।
बात यह है, बात यह है कि पूरी कौम सवाल कर रही है कि आप जनाब मुज़ाहिमत क्यों कर रहे हैं अदलिया के ख़िलाफ़। आपकी पूरी हुकूमत ने साढ़े तीन साल में इसको करप्शन और करप्ट लोगों के लिए एक जन्नत बना के पेश किया हुआ है। आप बार बार कह रही हैं कि जनाब कश्मीर में जनाब शिकस्त दे दी। कश्मीर में आपकी पार्टी पार्टी इकतालीस साल से बनी हुई है और हमारी पार्टी को इकतालीस दिन भी नहीं हुए। इसके बावजूद जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर हैं, जिनका अलायंस आपके साथ है, उन्होंने टीवी पे बैठ के ये कहा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे करोड़ों रुपए, उन्होंने कहा मेरे पास सबूत मौजूद हैं, डाकखाने की रसीदें मौजूद हैं, वो इन्होंने तकसीम किए हैं। इसके 40 दिन की पार्टी को फिर भी अगर 11 नशिस्तें मिल जाएं तो अगर आप इसे नोश्ता दीवार ना ही समझती तो ना समझें। अच्छा, फिर यह है कि अगर आपने आवाम को बड़ी रिलीफ दे दी है, आपने महंगाई ख़त्म कर दी है, बेरोज़गारी ख़त्म कर दी है, आपने करप्शन ख़त्म कर दिया है, आप अदारों का एहतराम कर रहे हैं, तो फिर तो बहुत अच्छी बात है।
किसने कहा? हमने नहीं कहा। कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं,
आप अगला एक इलेक्शन नहीं, अगले दस इलेक्शन जीत जाएंगे। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि खाली ये बातें करके आप मतलब कि तवज्जो लोगों की नहीं हटा सकते।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
आपको मसाइल हल करना होंगे लोगों के, या फिर आपको अवाम की अदालत में पेश होना पड़ेगा। जहाँ तक ये दूसरे हमारे भाई हैं, ये इनकी बात का मैं बहुत ज़्यादा इसलिए जवाब नहीं देना चाहता कि ये भी एक तोतनी है जो हम बड़े दिनों से सुन रहे हैं।
ठीक है जी,
इनके लीडर साहब भी रोज़ाना बैठ के गलत लैंग्वेज, चोर बाजारी, चोर फलाना, मतलब ये आप इनकी लैंग्वेज देखें कि, और फिर यह है कि अगर इन्हें इस तरह की कोई बात कही जाए तो ये बड़े सख्त माइंड करते हैं, जैसे ये आसमान से उतरे हुए हैं और इस मुल्क में सारे चोर रहते हैं।
हम्म हम्म
अच्छा, अपनी तरफ से ये ये समझ रहे हैं कि दोनों पार्टियों को ये चोर कह देंगे तो सारा Pakistan इनके पीछे लग जाएगा। इन्हें 97 का नहीं पता, उस वक्त भी इमरान खान साहब बड़े मकबूल रहनुमा थे, लेकिन 10 से 12 नशिस्तों पे वे खड़े हुए थे और हर जगह से उनकी ज़मानतें ज़ब्त हुई थीं। अब भी उस वक्त भी एजेंसियों के कहने पे इन्हें तीसरी कुव्वत बनाया गया था। अब भी ओपनली फैसलाबाद के जलसों में दाएं तरफ उनके जो बंदा खड़ा हुआ था उसे सारी Pakistan के सियासी कारकुन जानते हैं कि वो कितना रिनाउंड एजेंसियों का आदमी है।
मैं नहीं जानती कौन कौन है सर, कौन? नाम ले, नाम बताए, नाम बताए, कौन खड़ा था?
एजेंसियों से पैसे मिल रहे हैं और उसके बाद ये समझ रहे हैं कि एक गंदी लैंग्वेज इस्तेमाल करके लोगों को चोर डाकू कह के, भाई आप आसमान से उतरे हुए हमें मालूम है, आपने हल तो आज तक कोई पेश नहीं किया।
मुशा, मुशाहिदुल्लाह साहब, नहीं नहीं, लैंग्वेज लैंग्वेज कोई भी किसी के लिए ना सुने ना, आप लोग तो सवाल भी नहीं सुनते ना मुशाहिदुल्लाह साहब। नहीं, कोई आसमान से नहीं उतरा, सभी यहीं की मखलूक है।
आप फटाफट जी ये कर दिया, वो कर दिया, फलाना
सर मुझे ये बताएं
Jasmeen, अगर आप
कर दिया
मुशाहिद साहब,
मौका दें,
और आपको लोग वोट दे देंगे।
मुशाहिद साहब, कौन खड़ा हुआ था जलसे में?
आपको इंशाअल्लाह पता लग जाएगा जब इलेक्शन होंगे।
इलेक्शन होंगे तो आपको
सर, कौन सा
इंशाल्लाह।
आटे दाल का भाव मालूम होगा।
कौन है वो नॉन आदमी इंटेलिजेंस एजेंसीज का?
हम जो पार्टी यहाँ पे, मेरी एक सेकंड, एक जुमला सुन लें, एक जुमला एक जुमला सुन लें।
मैं पूछना चाहती हूँ। जी जी जी।
इन्हें मालूम नहीं है कि इन्होंने और इनके लीडर ने और इनकी पार्टी के किसी आदमी ने आज तक कोई जद्दोजहद नहीं की।
हम्म।
इस मुल्क में जमहूरियत के लिए कभी कोई तकलीफ़ नहीं उठाई, कभी किसी ने जेल नहीं काटी। एक दफ़ा मौका मौका आया तो अंडरग्राउंड चले गए थे। तो ये जो हम बैठे हुए दो पार्टियाँ, हम एक दूसरे के ख़िलाफ़ बात इसलिए कर सकते हैं कि हमने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, हमने बड़ी मारें खाई हैं और उन लोगों की भी मारें खाई हैं कि जिनके साथ आपके लीडर बैठ के जिस ताले आजमा जर्नैल जिसने लाल मस्जिद पे हमले किए, जिसने ये वार अगेंस्ट टेरर जब शुरू की तो आप उनके साथ थे।
ओहो, अब इतना पीछे ना चले जाए लेट्स मुशाहिदुल्लाह साहब।
तो ये सारी चीज़ें हुई हैं, दुनिया ने देखा है।
JASMEEN, अगर आप मौका दें, अब ये कुछ ज़्यादा लंबी तवील होती जा रही है फहरिस्त
ये इस मुल्क के अवाम बेवकूफ़ नहीं है कि एक प्ले बॉय
नहीं, मैं क्या करूँ?
इनकी।
के कहने पे वो वोटें दे
आप देखें ना, एक
आ,
देंगे, ऐसा नहीं होगा कभी भी।
सेकंड सर सर एक सेकंड ओके नहीं होगा ऐसा इतने इल्ज़ाम दूसरे पे इतने इल्ज़ाम मुझे एक छोटा सा वक्फा लेने दें। वक्फे के बाद मैं तीनों गेस्ट से प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि सब बारी बारी बोले। और मेरीन साहिबा का भी इस पॉइंट का जवाब दें मुशाहिदुल्लाह साहब कि इक्तिसादी प्लान अगर है तो ये कैसा आपकी सिंसेरिटी है इस मुल्क से कि आपने छुपा के रखा हुआ है? आप देते क्यों नहीं है मुल्क को अब जब ज़रूरत है तो?